हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, प्लीज़ उनको स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट कर लेना। एंड अगर आप चाहो तो फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले मैं एक बहुत बड़ा डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। देखिए दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को कॉपी करने की कोशिश मत करना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वीडियो देखते, किसी का भी वीडियो देखते हैं या फिर मेरा वीडियो देखते हैं, एंड जो भी स्टॉक्स के बारे में वो जानकारी रहते हैं वो क्या कर लेते हैं, कल मार्केट खुलते ही खरीद लेते हैं। इतना सिंपल नहीं है Stock Market. फिर वो स्टॉक नीचे आता है, फिर वो डरना स्टार्ट करते हैं एंड बाद में एग्जिट करते हैं। तो कॉपी तो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि और भी बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। सेकंड डिस्क्लेमर, यस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में है, तो नो डाउट आप लोग बोलेंगे सर आपके पास है इसीलिए तो आप बड़ा चढ़ा कर बता रहे हो, ऐसी कोई बात नहीं है। आप सभी लोगों को पता है ये एजुकेशनल चैनल है। मैं आप लोगों को हमेशा रीज़न बताता हूँ कि कोई भी स्टॉक मैं क्यों खरीदता हूँ या फिर कोई भी स्टॉक मैं क्यों नहीं खरीदता हूँ, या फिर अगर कोई स्टॉक खरीदना है तो उसके पीछे क्या लॉजिक हो सकता है या फिर होना चाहिए। सो इसके बाद जब भी मैं लॉजिक प्रेजेंट करता हूँ आपके सामने तो क्या हो सकता है, कुछ लोगों को वो लॉजिक बहुत अच्छा लगता है, कुछ लोगों को ठीक ठाक लगता है, कुछ लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। सो नो डाउट आपका अधिकार है, आपका खुद का भी डिसीजन होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, मतलब मैं लॉजिक के साथ सारी चीज़ें मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे प्रेजेंट करने वाला हूँ कि यहाँ पे मुझे क्यों इन कंपनीज में कुछ अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आती है। मैं सही भी जा सकता हूँ, मैं गलत भी जा सकता हूँ। और मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, मेरा कोई Guinness book of world record में नाम नहीं है कि मैं हंड्रेड परसेंट सही जाता हूँ। बहुत बार मैं फेल भी हो चुका हूँ, बहुत बार मुझे स्टॉक्स लॉस में भी बेचने यहाँ पे पड़े हैं। बट एवरी टाइम अगर मुझे लॉस होता है वो भी मैं आप लोगों के सामने SHARE करता हूँ, मैंने वो भी वीडियो आप लोगों के सामने रखे हैं। एंड जब मुझे फ़ायदा होता है तो वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे अलॉन्ग विद द रीज़न, ऐसा नहीं कि तुक्का लगा दिया, सो अलॉन्ग विद द रीजन्स मैं आप लोगों के सामने वो सारी चीज़ें यहाँ पे रखता हूँ। तो चलिए, इतना डिस्क्लेमर काफ़ी है, क्योंकि ये चीज़ें में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं डायरेक्टली जाके खरीदते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे करना नहीं है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे लॉजिक के साथ चलेंगे। अभी मैंने एक वीडियो बनाया था, आप लोगों को पता ही है, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने यस भी कहा था सर आप रिस्की स्टॉक जरूर बता देना। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये स्टॉक रिस्की नहीं है, ये क्या है, वेरी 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 वेरी, जितना वेरी लगाना चाहते हो उतना रिस्की स्टॉक है। मतलब यहाँ पे कैसा, आइदर पैसा बन भी सकता है बहुत ज़बरदस्त, या फिर कई सालों तक वो स्टॉक चले ही ना, या फिर वो स्टॉक गिर भी सकता है। मैं उसके लिए कंप्लीटली रेडी हूँ, क्योंकि वो मेरा खुद का डिसीजन है और मैं अपने डिसीजन के बदले, बोलते हैं ना कि जो भी हो जाएगा मैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेने के लिए यहाँ पे तैयार हूँ। ऐसे बहुत बार मैं यहाँ पे करता हूँ, हर, हर किसी ने ऐसा ही करना चाहिए।
सो दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि लॉजिक की बात करें तो फिलहाल अभी बाजार में चल क्या रहा है, तो आपको पता है कि रशिया यूक्रेन वो तो है, वो तो चलता ही रहेगा। आज रशिया यूक्रेन है, कल कोई और कंट्री रहेगी। बट अगर मैं यहाँ पे Stock Market की अगर मैं बात करूँ, अलग-अलग सेक्टर रहते हैं, उसमें रियल इस्टेट की मैं बात करूँ, राइट, हम लोगों ने यहाँ पे देखा है, मैं कोई रियल इस्टेट वाले स्टॉक के ऊपर डायरेक्टली नहीं जा रहा हूँ। तो रियल इस्टेट में भी दो बिजनेसेस है, एक है डायरेक्ट बिजनेस, डायरेक्ट मतलब घर बेचने का ही काम, Godrej property, Oberoi realty, right, जो अब, अभी मैंने आपको बताया था, मैक्रोटेक डेवलपर्स की बात करें, कोलते पाटिल डेवलपर्स की बात करें, राइट, शोभा बिल्डर की बात करें, ये इनका डायरेक्ट बिजनेस है। और दूसरा बिजनेस क्या होता है दोस्तों, इनडायरेक्ट भी आप बोल सकते हैं। इनडायरेक्ट मतलब क्या कि सिर्फ घर थोड़ी ना बनता है दोस्तों, अगर आप कोई भी एक फ्लैट खरीदने जाते हो, उस फ्लैट के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती है। सो दोस्तों, यहाँ पे रियल इस्टेट में, जैसे मैंने आप लोगों को फर्स्ट आर्टिकल में भी वो वीडियो बना के बताया था कि रियल इस्टेट में ज़बरदस्त डिमांड देखने को मिल रही है। हाँ, इन्फ्लेशन है, फिर भी आप डेटा देख लेना, लोग खरीदते ही जा रहे, बहुत सारा यहाँ पे पैसा लोगों के पास आते चला जा रहा है एंड इसके चलते वो बाइंग कर रहे हैं। प्लस उसी के साथ साथ दोस्तों एक और चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है, कौन सी चीज़? लोअर इंटरेस्ट रेट। अभी तक इंटरेस्ट रेट किधर बढ़े हैं, वो तो डर है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे और बढ़ते हुए भी कितना बढ़ेंगे, बहुत ही कम बेसिस पॉइंट बढ़ेंगे, ऐसे ही शुरुआत तो होगी यहाँ पे। सो दोस्तों, यहाँ पे बताने का मकसद क्या है कि लोग क्या कर रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा क्या कर रहे हैं, होम लोन अभी से ही लेकर आगे बढ़ने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इसका अर्थ एक ही समझ में आ रहा है कि लोग यहाँ पे घर खरीदने के लिए लोन, होम लोन भी डेटा बहुत अच्छा खासा बढ़ रहा है, घर की बिकवाली भी बहुत अच्छी हो रही है। सो घर में लगने वाले जो भी अलग-अलग चीज़ें रहती है, रिक्वायरमेंट वाली चीज़ें, उसमें यहाँ पे मैंने छोटा-मोटा INVESTMENT करने के लिए यहाँ पे सोचा है। और ऐसी एक बहुत ही ज़्यादा रिस्की माइक्रो कैप कंपनी या फिर आप SMALLCAP कंपनी बोल सकते हो, वहाँ पे मैंने यहाँ पे देखी है। तो इस लॉजिक के चलते क्या समझ में आएगा कि देखिए ये घर तो रेडी हो गया और घर रेडी होने के लिए उनको ये सारा सामान खरीद कर यहाँ पे सेट करके रखना पड़ेगा। तो ये सामान पहले ही बिक जाएगा दोस्तों, घर आपका बिके ना ना बिके, राइट। सो घर में जो भी चीज़ें लगा कर रखते हैं, जो भी बिल्डर्स लोग पहले से ही सेटअप करके रखते हैं, राइट, इनका सामान तो बिक जाता है पहले ही। टाइल्स का बात करो या फिर कोई भी अगर हम लोग बात करें, इक्विपमेंट्स की बात करें, किचन बनाने से रिलेटेड जो भी सिस्टम रहती है, वो सारी चीज़ें पहले इंस्टॉल कर देते, तो इनकी बिकवाली हो जाती है। घर बाद में बिकता है नहीं बिकता है वो बात की बात। सो इसीलिए ये जो फर्स्ट ये जो स्टेज वाले जितने भी बिजनेसेस है उनमें मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ। उनमें एक ऐसी कंपनी है जिसके ऊपर मैं फोकस यहाँ पे बनाकर रखा हुआ हूँ। मैं हमेशा आप लोगों को इंसिस्ट करता हूँ दोस्तों, जो भी कंपनी अगर आप लोग देखते हो प्लीज़ उसकी वेबसाइट विजिट कीजिए। अगर आप कंपनी की वेबसाइट नहीं जानते, मैनेजमेंट नहीं जानते, तो मतलब तुक्का ही चल रहा है। सो ये देखिए मैं वेबसाइट के ऊपर ही आ चुका हूँ। अभी एक अबाउट अस, अबाउट अस मतलब मैं कंपनी के बारे में, ये देखिए ये है कंपनी का नाम SHIL शील। मैंने इससे रिलेटेड हाल ही में भी वीडियो यहाँ पे बनाया था, सोमानी होम इनोवेशन लिमिटेड। ये कंपनी एक्चुअली अभी डीमर्ज होके अलग यहाँ पे हो चुकी है एंड इनका काम ही है दोस्तों कि बिल्डिंग प्रोडक्ट से रिलेटेड जो सेगमेंट है उनमें एक कंपनियां यहाँ पे काम करती है। अभी आप देख सकते हैं इनके अलग-अलग ब्रांड्स आप लोगों को मिलेंगे, इनके कस्टमर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, करियर्स एंड कंपनी इंफॉर्मेशन, ये मतलब वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो सारा डेटा आपको मिल जाएगा। अभी देखिए ब्रांड्स की अगर मैं बात करूँ तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो आप लोगों को नाम यहाँ पे पता ही होगा। ये देखिए ये कंपनी किचन से रिलेटेड ये जो इक्विपमेंट्स है ना, ये बनाने का यहाँ पे काम यहाँ पे करती है। उसी के साथ साथ अगर आप दूसरा यहाँ पे देखना चाहते हो, ये देखिए, मतलब वॉशरूम से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इसके अंदर जो भी चीज़ें रहती है, उसी के साथ साथ ये बाकी की डेकोरेशन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उसी के साथ साथ ये देखिए, ये सारी चीज़ें क्या करती है, ये कंपनी घर बनाने से रिलेटेड जो अंदर की चीज़ें हैं वो बनाने का काम यहाँ पे करती है। तो इसीलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं। HINDWARE, ये तो ब्रांड आप लोगों ने सुना ही होगा, एडवर्टीजमेंट भी देखा होगा। यस, ये वही कंपनी है जो कि हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आप ज़रूर इसके बारे में पढ़ सकते हो। ये सारी चीज़ें ऐसा लगता है कि आने वाले समय में, ये देखिए, ये डेकोरेशन से रिलेटेड ये जितना भी चीज़ें, अभी मुझे बताओ, कोई भी एक अगर प्रॉपर्टी बनाने वाला मतलब डेवलपर को पकड़ लेना, अभी वो घर बनाएगा तो पहले तो कॉन्ट्रैक्ट इन्हीं लोगों को देगा ही ना कि सब कुछ बनाओ करके, राइट। और ये सब कुछ बनाकर पेमेंट तो यहाँ पे ले लेंगे, ऐसा तो नहीं होगा कि घर बिकेगा नहीं तभी जाके इनको पेमेंट मिलेगा, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। तो ये इनको सबसे बड़ा एडवांटेज यहाँ पे मिल सकता है। ये देखिए, ये सारा चीज़ें वो पहले ही सजा धजा कर यहाँ पे रखेंगे। किचन से रिलेटेड जिसे जितना भी है असेंबलिंग की अगर हम लोग बात करें, वो बनाने का काम ये कंपनी यहाँ पे करती है। तो ज़रूर इसके बारे में स्टडी यहाँ पे कर लेना। ये देखिए, ये इतना बड़ा वेबसाइट में ये सारी चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ना है। एयर कूलर से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें इनके प्रोडक्ट्स इक्विपमेंट देखने को मिलते हैं। किचन में आप लोगों को ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है ना। यस, ये बनाने का काम ही फिटिंग से रिलेटेड ये कंपनी का इतने सारे बिजनेसेस हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिलते हैं। सो दोस्तों, ज़रूर इस कंपनी के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें वेबसाइट के ऊपर आप लोगों ने ये आगे जाके खुद स्टडी करनी चाहिए। मैंने आप लोगों को एक ओवरव्यू यहाँ पे दे दिया है। सो अगर आप चाहो तो स्क्रीन वेबसाइट के ऊपर पे भी जाके आप इस कंपनी के बारे में पढ़ सकते हैं, सोमानी होम इनोवेशन लिमिटेड। तो घर से रिलेटेड जितनी भी ये चीज़ें हैं ये बनाने का ये कंपनी काम करती है। आई होप आपको लॉजिक क्लियर हुआ होगा कि आपका घर ये बिके ना बिके, पहले तो इनका सामान ही बिक जाएगा, राइट। अगर मैं एक घर बनाने वाली कंपनी हूँ तो मुझे तो इन सामान किचन विचन बनाना पड़ेगा ना, तो पहले तो ये खरीदना पड़ेगा। और अभी इंटरेस्ट रेट तो लो है, सबसे ज़्यादा कर्जा तो ये रियल इस्टेट वाले ही लेते हैं, भर भर के पैसा यहाँ पे उठाते हैं। घर खरीदने वाले भी भर भर के लोन यहाँ पे ले रहे हैं। सो अल्टीमेटली मुझे ऐसा लगता है कि इन कंपनीज़ को यहाँ पे मतलब घर के अंदर जितने भी फिटिंग विटिंग वाली जो कंपनीज है इनको बहुत अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है। तो ज़रूर आप इस कंपनी के बारे में यहाँ पे रीड कर सकते हो। सबसे रिस्की बात दोस्तों क्या है, मार्केट कैप तीन हज़ार करोड़। अभी मतलब मेरा पैसा बन भी सकता है या फिर डूब भी सकता है। जैसे मैंने कहा मैं अपने पैसे का रिस्पॉन्सिबल हूँ और मैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ। आपने अपनी खुद की पैसे की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे लेनी चाहिए। मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ कि आप जाके खरीदो, कल जाकर अगर ये कंपनी डूब गई तो मैं भी एग्जिट कर लूँगा। अभी क्या क्या बोल सकते हैं, बट जितना मैंने एनालिसिस किया उसके हिसाब से मैं आगे यहाँ पे बढ़ रहा हूँ। ब्लाइंडली कॉपी नहीं करना है। मैंने इससे पहले भी एक वीडियोस बनाए हैं, आप जाके देख सकते हो कैसे अलग अलग कंपनीज में मेरे पैसे डूबे भी हैं। सो ये भी हम देख सकते हैं return on equity capital employed, चलो ठीक है, फेस वैल्यू दो का है। अभी तक कंपनी की अगर मैं बात करूँ इतना कुछ खास क्वार्टरली नंबर्स की बात करें तो ओके ओके ही चल रहा है, हम लोग कह सकते हैं नॉट सो ग्रेट, बट मुझे ऐसा लगता है कि लोअर इंटरेस्ट रेट, घर का डिमांड लगातार बढ़ते हुए जा रहा है। इसके चलते इस कंपनी के अभी तक के नंबर्स इतने कोई खास नहीं थे, बट आगे जाके नंबर ज़रूर यहाँ पे बदल सकते हैं। आप देख सकते हैं, देखिए नेट प्रॉफिट 55, 23, 55, अभी लगभग 187 के आसपास, मतलब बहुत ही मैसिव जंप के एक्सपेक्टेशन में भी यहाँ पे लेकर चल रहा हूँ। बाकी डेटा अगर देखा गया, शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर आप देख सकते हैं यहाँ पे 51% प्रमोटर के पास है, फॉरेन इन्वेस्टर ज़्यादा नहीं है 3.5%, डी आई एस भी ज़्यादा नहीं है 5-6% आप बोल सकते हैं, पब्लिक 39%। सो बहुत ही ज़्यादा रिस्की कंपनी यहाँ पे, ये कोई खराब कंपनी तो मुझे यहाँ पे नहीं लगती। अगर आप चाहो तो कंपनी की बैलेंस शीट भी रीड कर सकते हो। डोंट एक्सपेक्ट कि बहुत ही ज़बरदस्त बैलेंस शीट होगी। छोटी कंपनी 60, 70, 90 करोड़ का सिर्फ रिजर्व है। देन कर्जे की बात करें, यस कर्जा है कंपनी के ऊपर 15, 14, 22 सीआर का कर्जा है, लगेगा ही यहाँ पे आगे बढ़ने के लिए। 95 का तो शॉर्ट टर्म बोरिंग है। एंड कैश की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, कोई ज़्यादा बड़ा उम्मीद यहाँ पे मत रख लेना। कितना है यहाँ पे, बहुत ही छोटा है, लगभग 2 करोड़ के आसपास। तो बहुत ही छोटी कंपनी है दोस्तों। छोटी कंपनी में पैसा बनता भी है और बिगड़ता भी है। सो सोमानी होम इनोवेशन लिमिटेड, ये पहले से मैं आप लोगों को नाम यहाँ पे दिखा चुका हूँ। चार सौ रुपये पे जब ये कंपनी था तब से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अभी 400 से 413, बीच में एक ज़बरदस्त तेज़ी आई थी इसमें। अगर मैं 5 दिन की बात करूँ तो आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा, ये देखिए सडनली ये स्टॉक तेज़ी में आया था, बाद में वापस प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। पी रेशो की बात करें तो 16 का है। मैं ज़्यादा पी को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता, ठीक ठाक ही देता हूँ यहाँ पे। अगर कंपनी में पोटेंशियल रहेगा तो कंपनी 100 की पी के साथ भी आगे बढ़ती है। सो सोमानी होम इनोवेशन लिमिटेड, इस कंपनी के बारे में ज़रूर स्टडी करना। ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं कि आप खरीदो बेचो, ये आपकी मर्जी है। बट येस, ये कंपनी डिस्क्लेमर जैसे मैंने शुरुआत में दिया था, मेरे पास भी है, मैंने लॉजिक बताया आप लोगों को, दो बार लॉजिक बताया, तीसरी बार भी बता रहा हूँ दोस्तों कि घर खरीदने से रिलेटेड डेटा बढ़ते ही जा रहा है। एंड इसीलिए यहाँ पे जो बिल्डर्स है इन कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट बहुत ही देते चले जा रहे हैं। इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में इन कंपनी, सिर्फ ये कंपनी नहीं, इससे रिलेटेड आपको बहुत सारी अलग अलग कंपनियाँ भी अच्छी लग सकती है, तो उनमें भी आप लोग चाहो तो वहाँ पे जा सकते हो। सो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि ऐसे कंपनीज जो किचन का सामान की बात करें, वॉशरूम की बात करें, ये सब कुछ सेटअप करने से रिलेटेड बिजनेस यहाँ पे कर रही है, मुझे ऐसा लगता है कि उनमें बहुत ज़्यादा स्कोप है। अगर कोई भी एक 60 मंजिल की अगर टावर यहाँ पे क्रिएट हो रही है, राइट, एंड अगर इस कंपनी को अगर ऑर्डर मिल गया, आप सोच सकते हो कि कितना ज़बरदस्त ऑर्डर इनको मिला है। एंड ऐसा तो नहीं होगा कि जो यहाँ पे आके फ्लैट बुक करेगा उन्हीं के घर में ये सारी चीज़ें सेटअप होगी, नहीं, वो सारे के सारे पूरे घर में वो चीज़ें सेटअप होगी, राइट। एंड बाद में अगर बिल्डर का फ्लैट बिकता है नहीं बिकता है, इस कंपनी को ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इन, क्योंकि इनका माल ऑलरेडी बिक चुका होगा। सो इस लॉजिक के साथ मैंने यहाँ पे आगे बढ़ा। अभी देखना पड़ेगा, लॉजिक अगर सही गया तो अच्छी बात है, नहीं गया तो चल जाएगा। अभी क्या बोलूँ मैं, गलत तो गलत, दैट्स इट. बट मेरा बताने का मकसद क्या है दोस्तों कि आपने भी आपका खुद का लॉजिक लगाना चाहिए दोस्तों। बहुत सारे लोग लॉजिक लगाते ही नहीं है, क्या फ़र्क पड़ता है, गलत तो गलत जाएंगे, उसमें क्या है, उसमें थोड़ी गल, गलत होगी वो गलत हम मतलब जो गलती होगी वो हम लोग बाद में रिपीट नहीं करेंगे, वही तो सक्सेस का पाथ बन जाएगा। पर डरना नहीं है, आपको जो भी सही लगता है लॉजिक उसके साथ आप लोग जाकर यहाँ पे छोटा मोटा रिस्क यहाँ पे ले सकते हो।
सो आया आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेन टॉपिक यहाँ पे समझ में आएगा, क्या लॉजिक के साथ मैंने यहाँ पे मैंने क्यों एंटर किया है वो भी मैंने आप लोगों को बताया। मैं अगेन कहना चाहूँगा, मुझे पता है बहुत ज़्यादा रिपीटेशन होती है मेरे वीडियो में, बट मैं थोड़ा डरता हूँ क्योंकि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर शॉर्टकट ढूंढते हैं, अरे चलो इन्होंने निवेश किया मैं भी कर लेता हूँ, कल नीचे जाएगा मेरा नुकसान हो जाएगा, मैं वो नुकसान उठाने की कैपेसिटी में हूँ, राइट। तो इसलिए आप ब्लाइंडली कॉपी मत कर लेना दोस्तों। मैं इतना खुद आपको सिखाता हूँ कि मैं दूसरे के मतलब इन्वेस्टमेंट जो पोर्टफोलियो होते हैं उनको कॉपी नहीं करना है, क्योंकि आपको पता नहीं उनके रिस्क टेकिंग एबिलिटी क्या है। तो इसीलिए प्लीज़ ऐसी चीज़ों को ब्लाइंडली कॉपी यहाँ पे मत कर लेना। मेरे इसके पहले भी बहुत सारे स्टॉक है, आप लोगों को पता है H D F C A M C हमारा किधर अभी तक चला है, कुछ भी नहीं। आई जी एल भी अभी तक स्ट्रगल कर रहा है, right. H D F C life, S B I life की बात करें, किधर इतना अच्छे रिटर्न है, तो होता ही है। बट जैसे मैंने कहा कि अपने हिसाब से मैं आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ, तो चलिए देख लेते हैं ये कंपनी क्या अच्छा रिटर्न कमा के देगी, और मेरा इन्वेस्टमेंट थोड़ा लॉन्ग टर्म का रहता है। हाँ, बीच में अगर कुछ गड़बड़ हुई तो मैं शायद से इसमें से एग्जिट भी हो जाऊँ। सो ज़रूर ये सारी चीज़ें आप लोगों ने स्टडी करनी है, मेरा रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। ये स्टडी करने के लिए, एजुकेशन के लिए ये सारी चीज़ें मैं लॉजिक के साथ आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। अगर आपको ये कंपनी नहीं कोई दूसरी कंपनी अच्छी लगती है तो वहाँ पे आप लोग चाहो तो अपना दाव वहाँ पे लगा सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। एंड जाते जाते अगर अभी तक किसी ने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया है लिंक के थ्रू, ये जरूर कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। तो पच्चीस वीडियो की लिस्ट है मेरे पास जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बेसिक है कि कैसे सारी चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे सीखनी चाहिए। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।